Very good morning six class बेटा, आपकी चैप्टर जो आपकी बुक चल रही है, वो चल रही है my amazing book of mathematics ठीक है? और इसमें जो हम कर रहे थे, वो एक्सरसाइज कर रहे थे थ्री पॉइंट टू ठीक है? थ्री पॉइंट टू के हमारे लास्ट कंप्लीट हो गए थे क्वेश्चन नंबर एट तक। हमारे केवल चार ही क्वेश्चन इस एक्सरसाइज के बचे हुए देख लेते हैं। Two prime numbers whose difference is one हमें ऐसे दो प्राइम नंबर्स बताने हैं जिसका डिफरेंस वन हो मतलब दो प्राइम नंबर को घटाने पर वन आना चाहिए। यदि आप यहाँ पर प्राइम नंबर्स देख रहे हो, जो जितने भी सर्कल्स में नंबर है वो प्राइम नंबर्स हैं। आप ऐसे कोई भी दो नंबर्स बता दो जो सर्कल में हैं, उनको घटाने पर वन आ रहा है। देखो थ्री में से टू घटाएँगे तो कितना आ रहा है? वन आ रहा है तो हमें यहीं स्टार्टिंग में ही मिल गए थ्री एंड टू ठीक है? अगला है which is the smallest composite भी होना चाहिए और ओड नंबर भी होना चाहिए। कंपोजिट भी और ओड नंबर भी। जिन भी नंबर्स को वन को छोड़कर, जिन भी नंबर को हमने कट कर रखा है, वो कंपोजिट नंबर्स हैं। अब कंपोजिट में सबसे छोटा भी लेना है और ओड भी। सबसे छोटा फोर इवन है, उसके बाद सिक्स इवन है, उसके बाद एट वो भी इवन है, फिर नाइन नाइन ओड नंबर है सबसे छोटा। तो हमारा कंपोजिट नंबर आ जाएगा नाइन ठीक है? अगला क्वेश्चन है write all the pairs of twin prime number twin prime numbers वो होते हैं जिनके डिफरेंस बीच में ऐसे प्राइम नंबर जिनका डिफरेंस टू हो, ठीक है? तो ट्विन प्राइम नंबर्स निकालने हैं फिफ्टी से लेकर हंड्रेड के बीच में। तो फिफ्टी से लेकर हंड्रेड के बीच में जितने भी प्राइम नंबर्स हैं, जो भी सर्कल्स में नंबर हैं, वो देखने हैं। फिफ्टी से लेकर हंड्रेड चेक करते हैं पहले। फिफ्टी से लेकर, सॉरी फिफ्टी से लेकर कहाँ तक? हंड्रेड तक। तो फिफ्टी यहाँ से ये सर्कल वाले नंबर ये वाले हैं, ठीक है, यहाँ हंड्रेड तक। तो ऐसे दो नंबर्स बताओ जिनको डिफरेंस करें तो हंड्रेड आए। ये दोनों नंबर्स क्या, सॉरी, दो, टू आए, इन दोनों का डिफरेंस कर रहे हैं तो सिक्स आ रहा है, नहीं। Fifty nine and sixty one ये भी बन रहा है, ठीक है। और उसके बाद सिक्सटी सेवन में सिक्सटी वन ये नहीं बन रहे। सेवेंटी वन और सेवेंटी थ्री इनके बीच का भी टू आ रहा है, ये पेयर भी मिल गया, ये भी नहीं बनेगा। एट्टी थ्री और सेवेंटी नाइन को घटाएँगे, ये भी नहीं बनेगा। यहाँ पर ये दोनों भी नहीं बनेंगे। तो इसका मतलब दो पेयरिंग आ रही है हमारे पास। एक तो हमारे पास क्या आ रही है, fifty nine and sixty one, fifty nine and sixty one और seventy one and seventy three. Find the perfect numbers less than seventy. अब उसने प्राइम नंबर की बात नहीं कर रहा, कोई भी नंबर जिसको सेम नंबर को मल्टीप्लाई करें। सपोज करो परफेक्ट नंबर बनना चाहिए, टू की मल्टीप्लाई टू से करोगे कितना आएगा, फोर, थ्री की मल्टीप्लाई थ्री से नाइन, ऐसे ही करते चले जाओ। हंड्रेड से नीचे तक आंसर जिन जिन नंबर्स के आएँगे, सेवेंटी सॉरी सेवेंटी से नीचे जिन जिनके भी आंसर आएँगे वो नंबर आपको काउंट करने हैं, ठीक है। मान लो सेवन की मल्टीप्लाई सेवन से करते हैं तो फोर्टी नाइन ये भी काउंट होगा। नाइन की मल्टीप्लाई नाइन से करेंगे एट्टी वन ये काउंट नहीं होगा। एट की मल्टीप्लाई एट सिक्सटी फोर, यहाँ तक काउंट होंगे आपके number. Two three four five six seven eight के मल्टीप्लाई करके जो भी आंसर्स आएँगे वो आपने लिखने हैं। देखते हैं कैसे क्वेश्चंस करेंगे चारों।
उस डिफरेंस वाले नंबर में हमारे पास टू एंड थ्री आया था, स्मॉलेस्ट और कंपोजिट नंबर नाइन आया था, और ऑल पेयरिंग जब हमने देखी थी तो fifty nine and sixty one and seventy one and seventy three आया था। परफेक्ट नंबर हमारे पास आए थे टू का, थ्री का, फोर का, फाइव का, सिक्स का, सेवन का और एट का। नाइन का नहीं आया था, एट्टी वन बड़ा हो जाएगा इससे। ठीक है, थ्री पॉइंट टू एक्सरसाइज कंप्लीट हो गई है। थ्री पॉइंट थ्री एक्सरसाइज देखते हैं अब। थ्री पॉइंट थ्री एक्सरसाइज में डिफरेंट डिविजिबिलिटी रूल्स हैं, हम क्वेश्चंस करते जाएंगे और साथ साथ डिविजिबिलिटी रूल जितने भी होंगे, किसी भी नंबर को डिवाइड करने का सिंपल रूल क्या है, हम कैसे देख के बता सकते हैं कि ये नंबर टू से या थ्री से या फोर से डिवाइड होगा, वो रूल्स देख लेते हैं साथ साथ। फर्स्ट क्वेश्चन है बेटा, सबसे पहले तो आप इस ध्यान रखना थ्री पॉइंट थ्री एक्सरसाइज में फर्स्ट से लेकर फिफ्थ तक और यहाँ पर क्वेश्चन नंबर नाइन तक मैं एक एक पार्ट ही कराऊंगी, बाकी सारे पार्ट्स आपको रफ कॉपी में खुद प्रैक्टिस करने हैं। फेयर कॉपी में केवल आपने एक एक पार्ट ही करना है। ठीक है, मैं सारे पार्ट्स नहीं कराऊंगी, एक पार्ट में आपको रूल यूज़ करना बताऊंगी, उस रूल को आपने रफ कॉपी में करके देखना है। ठीक है, फेयर कॉपी में केवल एक एक क्वेश्चन ही करना है जो मैं कराऊंगी आपको। क्लियर? फर्स्ट क्वेश्चन है, test the divisibility of the following number by two. कोई भी नंबर टू से कब डिवाइड होता है ये कैसे चेक करेंगे, देखते हैं। देखो, टू से कोई भी नंबर डिवाइड करने के लिए सिर्फ आपने यूनिट डिजिट लास्ट में जो नंबर है केवल उसको आपने टू से डिवाइड करके देखना है। यदि लास्ट वाला प्लेस आपका टू से डिवाइड हो गया, यूनिट प्लेस आपका टू से डिवाइड हो गया तो येस हो जाएगा, ये नहीं हो रहा है टू से डिवाइड, थ्री टू से डिवाइड नहीं हो रहा है तो क्या लिखेंगे, नो। जो भी नंबर है आपका three zero three five zero seven one three is not divisible by two. ठीक है, केवल लास्ट वाला नंबर आपने चेक करके देखना है, यदि वो यस डिवाइड होता है तो यहाँ पर यस आ जाएगा, नहीं होता तो यहाँ पर नो आ जाएगा। ठीक है, सेकंड है हमारा test the divisibility of the following number by three. Three से कोई भी नंबर कैसे डिवाइड होगा, इसका डिविजिबिलिटी रूल क्या है चेक करते हैं। थ्री के डिविजिबिलिटी रूल के लिए आपको क्या करना है, जितनी भी डिजिट्स आपको दी हुई है नंबर के अंदर, जितनी भी डिजिट्स हैं उन सबको जोड़ लो। यहाँ पे सिक्स फाइव एट वन चार डिजिट्स हैं, चारों नंबर को जोड़ लो। जो भी नंबर आपका ऐड करके आएगा उसको, जो भी नंबर आपका ऐड करके आएगा केवल उसको थ्री से डिवाइड करके देखो। यदि ये नंबर इससे डिवाइड हो गया तो ये पूरा नंबर भी डिवाइड होगा। ठीक है, यदि इस डिजिट को ऐड करने से जो आंसर आएगा वो थ्री से डिवाइड है तो पूरा नंबर भी थ्री से डिवाइड होगा। तो मैंने जब ऐड किया तो मेरा ट्वेंटी आया, ट्वेंटी को मैंने थ्री से डिवाइड किया तो नहीं हो रहा ये मेरा डिवाइड नहीं, तो मैंने इसीलिए लिख दिया no, the sum of digit is not divisible by three. जो सम है वो थ्री से डिवाइड नहीं हो रहा तो जो नंबर है वो भी थ्री से डिवाइड नहीं होगा। क्लियर सभी को? यदि हमारा सम ऑफ डिजिट डिवाइड नहीं होगा तो नंबर भी नहीं होगा, सम ऑफ डिजिट होगा तो नंबर भी डिवाइड होगा। क्लियर?
Test the divisibility of the following number by five. अब फाइव के लिए नंबर देख लेते हैं। फाइव के लिए कौन सा नंबर, कोई भी डिविजिबिलिटी रूल क्या है नंबर को डिवाइड करने का। अब आपको जो भी नंबर आपको दिया हुआ है, ए पार्ट है आपका nine three eight to five, इसकी भी केवल यूनिट डिजिट आपको फाइव से डिवाइड करके देखनी है। टू के लिए आपने टू से की थी, फाइव के लिए आपने फाइव से डिवाइड करनी है। यदि यहाँ पर ये जो, जो भी नंबर लिखा फाइव से डिवाइड होगा तो then पूरा नंबर भी होगा, ये पूरा नंबर भी होगा। देखो फाइव से डिवाइड हो रहा है तो ये पूरा नंबर भी होगा। सपोज करो हमारे पास होता फोर्टी, तो आपने जीरो को डिवाइड करना है, जीरो तो किसी भी नंबर से डिवाइड हो जाता है, यस, ठीक है, क्लियर। यदि आपका यूनिट प्लेस फाइव से डिवाइड हो रहा है तो पूरा नंबर भी फाइव से डिवाइड होगा, ठीक है। Test the divisibility each of the following number by four and eight. Four and eight से कैसे डिवाइड होगा देखते हैं डिविजिबिलिटी रूल। अब कोई भी नंबर फोर से डिवाइड करने के लिए दो प्लेस, फोर के लिए आपने टू प्लेस, टू के लिए आपने एक प्लेस लिया था, फोर के लिए आपने दो प्लेस लेने हैं, ठीक है। आपने फोर के लिए दो प्लेस चेक करने हैं कि ये डिवाइड हो रहा है नहीं हो रहा है, यस ये डिवाइड हो गया। और एट के लिए आपने तीन प्लेस लेने हैं लास्ट के, वंस, टेंस और हंड्रेड प्लेस लेने हैं। तो फाइव ट्वेंटी फोर को डिवाइड करके देखना है। यहाँ पर फाइव सिक्स जा एट सिक्स जा फोर्टी एट, सिक्स पर हो गया, तो यहाँ पर बच गया फोर रिमाइंडर, फोर उतारा, फोर्टी आ गया फाइव पर, ठीक है। तो ये नंबर डिवाइड नहीं हो रहा है, नो, ठीक है, फाइव ट्वेंटी फोर डिवाइड नहीं हो रहा है। तो yes eight one five is divisible by four, four से तो हो रहा है but not divisible by eight, ठीक है। ये जो नंबर है फोर से तो डिवाइड हो रहा है यस, पर एट से डिवाइड नहीं हो रहा है। देखा आपने फोर के लिए क्या करना है, देखो टू के लिए क्या किया था हमने, केवल एक ही नंबर डिवाइड करके देखा था, ठीक है। फोर का डिविजिबिलिटी रूल कहता है कि आपको वंस और टेंस लास्ट के दो नंबर्स आपको डिवाइड करके देखने हैं, और एट का डिविजिबिलिटी रूल कहता है कि लास्ट के तीन नंबर आपको डिवाइड करके देखने हैं। यदि लास्ट के तीन नंबर एट से डिवाइड होते हैं तो पूरा नंबर एट से डिवाइड होगा। तो जब हमने तीन नंबर डिवाइड किए तो हमारे डिवाइड नहीं हो रहे हैं, तो इसका मतलब पूरा नंबर भी एट से डिवाइड नहीं होगा। और दो नंबर हो रहे थे तो इसका मतलब फोर से डिवाइड होगा, ठीक है। अब test the divisibility of the following number six and twelve. जब अब सिक्स एंड ट्वेल्व के लिए हमें क्या करना है, हमें जो डिविजिबिलिटी रूल्स हमारे पास हैं वो इलेवन तक है। इलेवन के बाद हम को प्राइम नंबर्स निकालते हैं, देखते हैं कैसे करेंगे। अब सिक्स के लिए हमारे पास रूल है, सिक्स के यदि हम बात करते हैं तो उसके लिए रूल है कि नंबर जो भी कोई भी नंबर है वो टू से और थ्री दोनों से डिवाइड होना चाहिए, ठीक है, इसको बोलते हैं को प्राइम नंबर, क्योंकि यदि इन दोनों नंबर्स के बीच में हम एचसीएफ देखेंगे तो वन आएगा। ठीक है, तो सिक्स के को प्राइम नंबर है टू और थ्री, यदि ये टू और थ्री से ये नंबर डिवाइड हो गया तो ये सिक्स से भी होगा। ठीक है, इसी तरीके से यदि मैं ट्वेल्व के को प्राइम नंबर निकालती हूँ तो फोर और थ्री आएगा। ठीक है, अब ये नंबर यदि फोर और थ्री दोनों से हो गया तो ये ट्वेल्व से भी होगा। तो हमें चेक किस किस का करना है, हमें टू का चेक करना है, हमें थ्री का चेक करना है, थ्री तो वापस रिपीट हो गया, और हमें फोर का चेक करना है। यदि हम तीनों नंबर से चेक करके हम पता लगा लेंगे कि ये सिक्स से होगा या ट्वेल्व से होगा। ठीक है, टू और थ्री दोनों से हो गया तो सिक्स से हो जाएगा, फोर और थ्री दोनों से हो गया तो ट्वेल्व से हो जाएगा, टू थ्री फोर तीनों से हो गया तो सिक्स और ट्वेल्व दोनों से हो जाएगा। ठीक है, तो अब हमें किससे चेक करना है, टू से, थ्री से और फोर से। तो eight one nine zero is divisible by two and three and four, check करना है हमारे को। ठीक है, टू के लिए हमारे पास रूल क्या था, टू के लिए हमारे पास रूल क्या था कि सिर्फ लास्ट वाला नंबर हमें चेक करना है, लास्ट वाले नंबर को टू से डिवाइड करना है। यस, ये डिवाइड हो गया, जीरो से तो हर एक नंबर डिवाइड हो जाता है, जीरो तो हर एक नंबर को डिवाइड कर लेते हैं। उसके बाद हमारी बारी है थ्री के लिए। थ्री के लिए मैंने क्या कहा था कि जितनी भी डिजिट्स हैं इन सबको जोड़ के देख लो। तो एट टू थ्री फोर कहाँ से आ गया, यहाँ पर मैंने गलत लिख दिया, यहाँ पर आएगा eight one nine and zero. ठीक है ना, हमारे पास चार डिजिट तो ये वाली है एट वन नाइन जीरो, इनको ऐड करते हैं टेन और एट एटीन, एटीन। क्या ये थ्री से डिवाइड हो रहा है हमारा, थ्री के लिए था ना हमारा ये, यस ये थ्री से हो रहा है। थर्ड हमारे को चेक करना है फोर के लिए। फोर के लिए हमने क्या कहा था, लास्ट के दो नंबर, लास्ट के दो नंबर मैंने फोर से डिवाइड करके देखे, ये नहीं हो रहे। देखो टू से हो गया, थ्री से हो गया, टू से और थ्री से हो गया, तो ये किससे डिवाइड हो गया, सिक्स से डिविजिबल हो गया। फोर से और थ्री से, थ्री से और फोर से, थ्री से तो हो गया बट फोर से नहीं हुआ, तो ये किससे डिविजिबल नहीं हुआ, ट्वेल्व से डिविजिबल नहीं हुआ। ठीक है, question number six, test the divisibility each of the following number by seven. Seven के लिए टेस्ट का डिविजिबिलिटी रूल्स क्या है वो देख लेते हैं। Test the divisibility by seven, आपको कोई भी नंबर दिया हुआ है तो आपने वंस प्लेस को डबल करना है। किसको करना है डबल, वंस प्लेस को डबल करना है, और बाकी जितना भी नंबर आपके पास बच गया है उसमें से उसको माइनस करना है। ठीक है, आपने वंस प्लेस को डबल करके जितना भी नंबर बचा है उसमें से सब्ट्रैक्ट करना है। तो वन का डबल किया टू, टू को सब्ट्रैक्ट किसमें से करेंगे, सेवन जीरो टू में से, सेवन हंड्रेड बच गया। अब ये जो भी आंसर आपके पास आएगा, जो भी आपके पास आंसर आएगा उसको सेवन से डिवाइड करना है। यदि ये सेवन से डिवाइड हो गया तो ये पूरा नंबर सेवन से डिवाइड होगा, ये पूरा नंबर नहीं हुआ तो पूरा नंबर भी सेवन से डिवाइड नहीं होगा। हमारा तो डिवाइड हो गया ना, तो yes seven zero two one is divisible by two.
आज का last question test the divisibility of each of the following number by nine nine से कैसे कोई भी नंबर डिवाइड होता है, इसका डिविजिबिलिटी रूल देख लेते हैं। नाइन का और थ्री का जो डिविजिबिलिटी रूल है काफ़ी हद तक सेम है। बस उसमें डिजिट को जोड़ने के बाद हम थ्री से करते थे, इसमें नाइन से करेंगे डिवाइड, बस सेम, बाकी सब सेम है। तो जितने भी डिजिट्स दी हुई हैं आपको, उनको टोटल करके देखना है। टोटल करने के बाद यदि आपका जो भी आंसर आएगा, उसको आपने नाइन से डिवाइड करना है, क्योंकि नाइन का चेक कर रहे हैं तो नाइन से डिवाइड करना है। यदि ये डिवाइड हो गया तो ये नाइन से पूरा नंबर डिविजिबल होगा, यदि ये यहाँ पर नौ आ गया तो यहाँ पर भी नौ आएगा। ठीक है? आपका बेटा मैंने सेवन तक क्वेश्चंस कंप्लीट करा दिए हैं, अब बाकी क्वेश्चंस आपको यूटी के बाद कंप्लीट कराऊँगी। ठीक है? तो यूटी तक अपनी यहाँ तक क्वेश्चंस कंप्लीट, यहाँ तक आपने बेटा कंप्लीट कर लेना है काम, और आपने 12 बजे से पहले अपना काम सेंड करना है। जो भी बच्चे 12 बजे के बाद काम सेंड करेंगे, उनका काम मैं चेक नहीं करूँगी। ये बात आप पॉजिटिवली लें, अपना काम कंप्लीट करके 12 बजे से पहले सेंड करें। 12 बजे के बाद किसी भी बच्चे का काम चेक नहीं होगा, ठीक है? और आपने फेयर को नोटबुक में ये बाकी सारे पार्ट नहीं करने हैं। बाकी सारे पार्ट आपने रफ कॉपी में प्रैक्टिस करनी है, केवल एक एक पार्ट ही आपने इन क्वेश्चंस के करने हैं, ठीक है? जिसके सारे पार्ट करने होंगे उसके सारे पार्ट मैं आपको करके दिखाऊँगी, ठीक है? Clear? Thank you, have a nice day.